चन्दोली में नमंकन की पांच में दिन बिभिन दलों के प्रतियासियों ने किया अपना नमंकन भाचपा सपावा, बसपा सहित, अन्य दलों के प्रतियासि पहुंचे कलेक्टेट भवन अलग-लग सीटों में प्रतियासियों ने अपना परचा किया दाखिन सकल डीह से भाजपा प्रत्यासी सरमा तिवारी के साथ नामंखन किराने ll他是 पहुँचे केंद्री मंत्री- Đौक्टर महिंद्र नाथ पांडे नामंखन के बाद मीडिया से हुए मुखादिव सपा बसपा पर रहे हमलावर केंद्री मंत्री ने अखलेस यादव पर जम कर साधा निसाना कहा रात की बजाए दिन में सपने देखते हैं अखलेस सयद राजा के सेटिंग भाजबा विधायक वाप्रत्यासी शुसील सिंग ने भी किया नामांकन सदर कोतवाली शेत्र के कलेक्टर परिसर का है पूरा मामला चंदोली से करत के पाणने की रिपोर्ट जबाए देखते हैं तो मैं उतने अमल करूगा रहा है विधान सवाम किसे मुकाबला मालते हैं मुकाबला कहने को तो पार्टियां सभी लगना सबकादिकार लेकिन इस बार मैं शकलियां की जन्ता ने मन बना चुका है इस बाद इसे धारा सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि इतना असर पड़े गए जिन घरों पर जंडा बना था उसमें भाजपा का जंडा तंग्या है इस बार एक हासिक जीत होगी सकल नियां की जल्पत के सबसे अच्छी जीत इस बार सकल नियां ही दर्च करें पूरी इस बार जंता चुना और रहे हैं इस बार जंता हमारे साथ परिये और भारती जंता पर यह से स्मिर्दी इरानी अमेठी में उन्होंने अपना पर्चम लह रहा है था चुना हाने कबाद मैं भी पांसा लगाता चुत्र रहा और जंता की सेवा करता रहा और जंता जो है रहे हैं समाजाने पाल्ट एक चारों विदान सवा भारती जंता पाल्ट एक पर कहना कुछ बहां को देख रहे हैं आने राजबर को आशर नहीं है जो भी थे सब अपने साथ आगे हैं आप पता कर सकते हैं चेतरव घूंब करके जीते राजबर हैं हमारे विजान कहीं इस तरह का कुल में सब्सक्राइब दूसरे चर्ण में ब्रजचेत्र में रोयल खंड के साजापूर आदी सभी छेत्रों में रामपूर में सभी जगह भार्जिंता पाड़ी के पक्ष में बहुत इसांदार उटिंग की रुजान की सुचनाएं हम लों के सब्सक्राइब दूसरे चर्ण को लेकर के भी इसी तरीके का बयान है और साथ में उन्होंने का है कि अगर भाजपा 40 सीट से 325 सीट आ सकती तो हम 47 से 400 क्यों नहीं आ सकते हैं अब यह तो आप सब बहुत ही जागरुक पत्रकार हैं अकलेश दी को दिन में सपने देखने के लिए हम रोक नहीं सकते भाजपा रियल अर्थों में 300 पार के बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रहे हैं आधे वोटरों के लिए प्रियंका विकल बनने का प्रयास कर रही है राजदीव में और इलेक्शन में उनकी उपस्तती का कुछ उसा देखते हैं आपने जो सवाल किय उसका एक लाइन का मेरा उत्तर है और जिम्यवारी से उत्तर है और हम दसमार्च को इस बर मिलेंगे नितिन जी जैसे बंगाल में कांग्रेश जीरो पर आउट हुई है मुझे प्रत्यक्ष लग रहा है कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेश के पास जो दो तीन जनाधार के लोग थे जो अपनी परस्नल चबी से जीते थे वह भाजपा में आ गए हैं और कांग्रेश जीरो पर उत्तर प्रदेश में आउट होगी बिल्कुल आप रासंगे हो चुकी है